हाय गाइस तो आज मैं आप सब लोगों के लिए Class 10th के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाई हूँ सिविक्स के। तो जैसे कि हम हमारे सबसे पहले सिलेबस पे देखते हैं कि आपके कौन कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं कौन कौन से नहीं आ रहे हैं और कौन से चैप्टर में क्या डिलीट हुआ है, क्या नहीं। तो सबसे पहले जो आपका चैप्टर नंबर वन है पावर शेयरिंग आपका पूरा चैप्टर आ रहा है। चैप्टर टू आपका फेडरलिज्म ये भी आपका पूरा चैप्टर आ रहा है। आपका जो चैप्टर थ्री है डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी आपका फुल चैप्टर डिलीटेड है। पूरा चैप्टर आपका डिलीट हो चुका है, ये आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। चैप्टर फोर जो है आपका जेंडर रिलीजन एंड कास्ट इसमें से जो है आपका पेज नंबर 46, 48 और 49 डिलीट हुआ है और जो आपकी इमेजेस से रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होते हैं जो आपके आते हैं वो डिलीट हुआ है। Then next आपका chapter number five popular strugglers and movement आपका पूरा डिलीट है ये भी आपको नहीं करना है। Then next आपका पॉलिटिकल पार्टीज़ आपका पूरा चैप्टर नंबर सिक्स ये पूरा आ रहा है। Chapter number seven outcomes of democracy भी आपका पूरा आ रहा है। बट जो चैप्टर आपका एट है चैलेंजेस टू डेमोक्रेसी आपका पूरा चैप्टर डिलीट है, ये आपको नहीं करना है। तो सबसे पहले हम हमारे chapter number one power sharing पर आते हैं। इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो मैं आपको बताऊँगी। तो हम सीधे हम हमारी बैक एक्सरसाइज पर आ जाते हैं, जो कि पेज नंबर टेन पर है। इसमें जो सबसे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, वो है आपका क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू इस चैप्टर से सिर्फ़ आपके यही दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा चैप्टर में भी कुछ नहीं है और क्वेश्चंस भी इतने है नहीं इसमें तो सिर्फ़ यही दो क्वेश्चंस जो है आपके इंपॉर्टेंट बनते हैं इस चैप्टर से। Then next जो है हमारा फेडरलिज्म हम इस चैप्टर पर आ जाते हैं, हमारे काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और काफ़ी अच्छा चैप्टर भी है। तो हम इसकी जब बैक एक्सरसाइज पर आते हैं, जो कि हमारी पेज नंबर हमारा ट्वेंटी सेवन पर है, इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, एक तो सबसे पहले आपका question number question number three है क्वेश्चन नंबर फोर है और क्वेश्चन नंबर फाइव ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं इस चैप्टर से। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन नंबर एट ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप बिना करिए नहीं जाइएगा इस चैप्टर से। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये चार क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर से। Then next जो आपका डेमोक्रेसी एंड डाइवर्सिटी ये चैप्टर आपका डिलीट है तो ये हमें नहीं करना है। तो then next हमारे जेंडर रिलीजन एंड कास्ट पर आते हैं। इसमें जो था हमारा, जो कि पेज नंबर आपका जो था, आपका ये 46 46 पेज नंबर आपका डिलीट है, जो ये है आपका कम्युनलिज्म एंड पॉलिटिकल्स वाला ये टॉपिक आपका डिलीट है, जो कि आपको नहीं करना है। The next आपका 48 भी पेज नंबर डिलीट है 49 भी आपका डिलीट है, जो कि ये जो secular caste caste and politics ये आपका डिलीट है। बट जो हमारी एक्सरसाइज पर आ जाते हैं, इसमें हम हमारे पेज नंबर 55 पर आ जाते हैं, इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, सबसे पहले जो आपका क्वेश्चन नंबर वन है जी क्वेश्चन नंबर टू और थ्री आपका जो डिलीट हो चुके हैं टॉपिक उनमें से तो ये भी आपको नहीं करने हैं। और क्वेश्चन नंबर फोर फाइव और सिक्स ये आपके इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से और कुछ बचा नहीं है तो सिर्फ़ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आपके। इस चैप्टर से। थोड़ा बहुत आपको जो क्वेश्चन नंबर सेवन है इनके बारे में जस्ट ऐसा पढ़ लीजिएगा, अगर बाय चांस आ जाए तो आप लिख पाए इनमें से, बट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस फिर भी आप अपना प्लान भी जो होता है कि अगर बाय चांस आ जाए तो आप इनको लिख पाएँगे। तो जस्ट आप इनके जो आंसर है एक बार जस्ट रीड कर लीजिएगा जिससे आप लिख पाए। तो then next आपका पॉपुलर स्ट्रगलर्स एंड मूवमेंट ये आपका चैप्टर डिलीट है तो ये आपको नहीं करना है। तो जो हमारा चैप्टर है political parties chapter number six जो है आपका, हम इस पर आते हैं। इसमें हम हमारी सीधी बैक एक्सरसाइज पर आएँगे, जो कि पेज नंबर हमारी 87 पर है। इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो क्वेश्चन नंबर वन है आपका, question number two, question number four और क्वेश्चन नंबर फाइव। ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं इस चैप्टर से और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आप बिना करिए मत ही जाइएगा। तो then next आपका outcomes of democracy chapter number seven, इसमें जो है हमारा पेज नंबर हमारी 99 पर आ जाते हैं सीधे। इसमें जो आपका क्वेश्चन नंबर वन तो आपका बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको ये करना ही करना है। और क्वेश्चन नंबर टू और थ्री आपका जस्ट आप इनको पढ़ लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है थर्ड, बट आपका फ़र्स्ट और सेकंड काफी इंपॉर्टेंट है। थर्ड आपका अगर बाय चांस आ जाता है तो जिससे आप लिख पाए, कुछ बिना छोड़े नहीं आएँगे। आपका फ़र्स्ट और सेकंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर से। चैलेंजेस टू डेमोक्रेसी आपका डिलीट है, जो कि आपको नहीं करना है। तो इसी के साथ ही हमारी वीडियो यहाँ पर खत्म होती है। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे चैप्टर से जो मैंने क्वेश्चंस बताए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, आप इनको बिना करिए मत ही जाइएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। तो ये था आज की वीडियो के लिए। Thank you so much for watching.